हेलो दोस्तों, आज एक नया डिज़ाइन बनाएँगे। ये देखें, ये कुछ इस तरह से बन के आता है। ये इसकी फ्रंट साइड है और ये इसका बैक साइड से बनेगा, इस तरह से आएगा ये बन के। तो इस डिज़ाइन को आप किसी भी प्रोजेक्ट में यूज़ कर सकते हो, चाहे वो ladies sweater है, Girls Sweater है, बॉयज़ है या जेंट्स स्वेटर है, आप किसी भी प्रोजेक्ट में इसे यूज़ कर सकते हो। तो इसे बनाने के लिए आपको 14 के मल्टीपल में स्टिचेस चाहिए, प्लस यहाँ पे हम एक्स्ट्रा स्टिचेस रखेंगे और ये हमारे छः स्टिचेस एक्स्ट्रा हैं डिज़ाइन कवर करने के लिए। 14 स्टिचेस का हमारे ये एक सेट है, यहाँ तक ये एक सेट बना हुआ है और इसी को जैसे हमने शुरू करा है वहीं से ख़त्म करेंगे। तो उसके लिए डिज़ाइन कवर के लिए मैंने यहाँ पे सिक्स स्टिचेस जो हैं वो एक्स्ट्रा रखे हैं। आप भी इस तरह से सिक्स स्टिच एक्स्ट्रा रखिएगा जिससे आपका डिज़ाइन जो है वो प्रॉपर बन के आए। तो कास्ट ऑन कर लीजिए, बॉर्डर आप अपनी पसंद से बना लें, जैसा भी आपको पसंद हो बॉर्डर बना लीजिए। यहाँ पे मैंने फोर्टीन स्टिचेस लिए हैं, प्लस छः स्टिच लिए हैं और एक एक स्टिच एक्स्ट्रा रखा है दोनों साइड से सिलाई के लिए। सिलाई वाला स्टिच ज़रूर रखिएगा। तो कास्ट ऑन कर लीजिए, डिज़ाइन शुरू करेंगे। ये हमारा एक सेट बन चुका है, इसी को अगेन रो वन से दोबारा से रिपीट शुरू करेंगे। तो शुरू करेंगे, ये हमारी रो वन है। स्लिप करेंगे पहले स्टिच को, धागा अपनी तरफ करके एक उल्टा, धागा पीछे करें, चार सीधे, एक उल्टा, आठ सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात और आठ। अगेन फिर से एक उल्टे से रिपीट शुरू करें और इसी तरह बनाते जाएं। ये हमारा एक सेट बन गया है। लास्ट में हमारे ये एक्स्ट्रा स्टिचेस हैं डिज़ाइन कवर के लिए, उन्हें भी बना लेंगे। तो धागा अपनी तरफ करके एक उल्टा, चार सीधे, एक उल्टा और सिलाई वाले स्टिच को सीधा बनाते हुए रो को कंप्लीट कर लेंगे। तो ये हमारी राइट साइड कंप्लीट हो गई है। रॉन्ग साइड बनाएंगे, स्लिप करेंगे पहले स्टिच को, एक सीधा, चार उल्टे, एक सीधा, आठ उल्टे। तो सिंपल है, जैसा स्टिच होगा उसे वैसा ही बनाएंगे। तो सीधे स्टिच को सीधा और उल्टे स्टिच को उल्टा बनाते हुए रॉन्ग साइड को कंप्लीट करेंगे।
तो रॉन्ग साइड कंप्लीट हो गई है, टर्न कर लीजिए, राइट साइड बनाएंगे, स्लिप करेंगे पहले स्टिच को, धागा अपनी तरफ करके एक उल्टा, धागा पीछे करेंगे, ट्विस्ट करेंगे दो दो स्टिचेस का। तो सेम रखिएगा ट्विस्ट, चाहे आपने लेफ्ट साइड को रखिए जैसा आपको इजी लगे बनाने में, या फिर राइट साइड को रखें, जैसे भी रखेंगे ट्विस्ट वैसे ही सेम आपने सारे प्रोजेक्ट में यूज़ करनी है। तो मैं यहाँ पे राइट साइड का ट्विस्ट कर रही हूँ, फ्रंट से दो स्टिच लूँगी और इन्हें आगे ले आऊँगी और आगे वाले दो स्टिच पीछे कर दूंगी। वापस ले लें सिलाई में और चारों स्टिच सीधे बना दें। एक, दो, तीन और चार। धागा अपनी तरफ करेंगे, एक उल्टा, पांच सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, दो स्टिच बनाएंगे राइट साइड को एक साथ, यार्न ओवर एक सीधा। अगेन एक उल्टे से रिपीट शुरू करें और इसी तरह बनाते जाएं। और ये हमारे कॉर्नर के एक्स्ट्रा स्टिचेस हैं, इन्हें भी हम वैसे ही बनाएंगे जैसे हमने फ्रंट के स्टिच बनाए हैं। तो एक उल्टा राइट साइड का ट्विस्ट करेंगे, दो स्टिच आगे से ले आएंगे, फ्रंट में लाके इन्हें वापस ले लें सिलाई में। और जैसे हमने फ्रंट की पहली वाली केबल बनाई है वैसे ही हम इसे सेकंड वाली केबल को बनाएंगे। धागा अपनी तरफ करके एक उल्टा और सिलाई वाले स्टिच को सीधा बनाते हुए रो को कंप्लीट कर लेंगे। टर्न कर लीजिए, रॉन्ग साइड सेम रहने वाली है, जैसा स्टिच है उसे वैसा ही बना लें। तो यहाँ पे रॉन्ग साइड जो है वो कंप्लीट हो गई है। टर्न कर लीजिए, राइट साइड बनाएंगे, स्लिप करेंगे पहले स्टिच को, धागा अपनी तरफ करके एक उल्टा, धागा पीछे करेंगे। अगेन सेम जिस तरह से हमने पहले ट्विस्ट बनाया है वैसे ही दोबारा से बनाएंगे। तो फ्रंट से दो स्टिच लें और इन्हें आगे ले आएं और आगे वाले दो स्टिच पीछे कर दें। वापस ले लेंगे सिलाई में और चारों स्टिच सीधे बना दें। एक, दो, तीन, चार। ये हमारा ट्विस्ट हो गया है। धागा अपनी तरफ करेंगे, एक उल्टा, धागा पीछे करेंगे। अब यहाँ पे आपके पास यहाँ पे ये वाला हमारा सेंटर वाला सेट आ जाएगा, वो बनाना है। तो चार सीधे, एक, दो, तीन, चार, दो स्टिच बनाएंगे राइट साइड को एक साथ, एक सीधा, यार्न ओवर और एक सीधा। अगेन फिर से एक उल्टे से शुरू करेंगे और इसी तरह आगे बनाते जाएँगे। और ये लास्ट वाला है सेट, उसे आपने सेम वैसे ही बनाना है जैसे आपने पहले वाला सेट बनाया है। तो सेम रहेगा, ट्विस्ट करेंगे दो दो स्टिचेस का। तो दो स्टिच फ्रंट से आगे ले आएं और वापस ले लें सिलाई में और इन्हें चारों स्टिचेस को टोटल सीधा बना दें। धागा अपनी तरफ करेंगे, एक उल्टा और सिलाई वाले स्टिच को सीधा बनाते हुए रो को कंप्लीट कर लेंगे। तो ये हमारी राइट साइड कंप्लीट हो गई है। रॉन्ग साइड सेम रहने वाली है, जैसा स्टिच है उसे वैसा ही बनाते जाएं। रॉन्ग साइड कंप्लीट हो गई है, टर्न कर लीजिए, राइट साइड बनाएंगे। स्लिप करेंगे पहले स्टिच को, धागा अपनी तरफ करके एक उल्टा, चार सीधे, एक उल्टा, धागा पीछे करेंगे, तीन सीधे, एक, दो और तीन। दो स्टिच बनाएंगे राइट साइड को एक साथ, दो सीधे, यार्न ओवर, एक सीधा। अगेन फिर से एक उल्टे से शुरू करें और इसी तरह रिपीट बनाते जाएं। लास्ट के एक्स्ट्रा स्टिच बनाएंगे, एक उल्टा, चार सीधे, एक उल्टा और सिलाई वाले स्टिच को सीधा बनाते हुए रो को कंप्लीट कर लेंगे। ये हमारी राइट साइड बन गई है। टर्न कर लीजिए, रॉन्ग साइड बनानी है तो स्लिप करेंगे पहले स्टिच को, एक सीधा और जैसा जो स्टिच आएगा उसे वैसा ही बनाते जाएं। रॉन्ग साइड कंप्लीट हो गई है, टर्न कर लीजिए, राइट साइड बनाएंगे। स्लिप करेंगे पहले स्टिच को, धागा अपनी तरफ करके एक उल्टा, धागा पीछे करें, चार सीधे, एक, दो, तीन, चार, धागा अपनी तरफ करके एक उल्टा, दो सीधे। अब अगेन दो स्टिच बनाएंगे राइट साइड को एक साथ, तीन सीधे, यार्न ओवर, एक सीधा। अगेन एक उल्टे से रिपीट शुरू करें, ये हमारा सेट बन गया है और लास्ट वाले स्टिच बना लेंगे, एक उल्टा, चार सीधे, अगेन एक उल्टा और सिलाई वाले स्टिच को सीधा बनाते हुए रो को कंप्लीट कर लेंगे। ये हमारी राइट साइड कंप्लीट हो गई है। रॉन्ग साइड बना लीजिए, जैसा स्टिच है वैसा ही बनाइएगा। रॉन्ग साइड हो गई है, टर्न कर लीजिए, राइट साइड बनाएंगे। स्लिप करेंगे पहले स्टिच को, धागा अपनी तरफ करके एक उल्टा धागा पीछे करेंगे। अगेन फिर से जैसे हमने यहाँ पे राइट साइड का ट्विस्ट करा था वैसे ही ट्विस्ट बनाएंगे फिर से। तो फ्रंट से दो स्टिच लें और इन्हें आगे ले आएं और आगे वाले दो स्टिच पीछे कर दें। वापस ले लें सिलाई में और चारों स्टिच सीधे बना दें। एक, दो, तीन, चार। धागा अपनी तरफ करेंगे, एक उल्टा, एक सीधा, दो स्टिच बनाएंगे राइट साइड को एक साथ, चार सीधे, एक, दो, तीन, चार, यार्न ओवर, एक सीधा। ये हमारा एक सेट बन गया है। इसी को अगेन आपने रिपीट करना है, तो उल्टे स्टिच से शुरू करिएगा और बनाते जाइएगा। ये लास्ट वाले स्टिच हैं, इन्हें हम वैसे ही बनाएंगे जैसे हमने फ्रंट वाले स्टिच बनाए हैं। तो एक उल्टा धागा पीछे करेंगे, दो स्टिच लेंगे फ्रंट से, इन्हें आगे लाएंगे और आगे वाले दो स्टिच पीछे कर देंगे। वापस ले लेंगे सिलाई में और चारों स्टिच सीधे बना दें। धागा अपनी तरफ करें, एक उल्टा सिलाई वाले स्टिच को सीधा बनाते हुए रो को कंप्लीट कर लें। तो ये हमारी राइट साइड कंप्लीट हो गई है। रॉन्ग साइड सेम रहने वाली है, जैसा स्टिच है उसे वैसा ही बनाते जाएं।
रॉन्ग साइड कंप्लीट हो गई है, टर्न कर लीजिए, राइट साइड बनाएंगे, स्लिप करेंगे पहले स्टिच को, धागा अपनी तरफ करके एक उल्टा, धागा पीछे करें, अगेन फिर से ट्विस्ट करेंगे दो दो स्टिचेस का राइट साइड को, फ्रंट से दो स्टिच लें और इन्हें आगे ले आएं और आगे वाले दो स्टिच पीछे कर दें। वापस लेंगे सिलाई में और चारों स्टिच सीधे बना दें। धागा अपनी तरफ करेंगे, एक उल्टा एक सीधा। अब ये जो हमारा दो स्टिच एक साथ बन रहे थे वो वाला स्टिच आ जाएगा। तो यहाँ पे आपने यार्न ओवर करना है, एक सीधा बनाने के बाद यार्न ओवर कर लें और ये जो हमारा दो स्टिच एक साथ बन रहे थे वो वाला स्टिच है, तो इसे आप स्लिप करें, दो स्टिचेस को वापस सिलाई में लें और यार्न ओवर करते हुए दो स्टिच बना दें एक साथ। इस तरह से आपने इसे अब लेफ्ट साइड को दो स्टिच एक साथ बनाने हैं। पांच सीधे बना लें, एक, दो, तीन, चार और पाँच। अगेन फिर से एक उल्टे से रिपीट शुरू करें और इसी तरह बनाते जाएं। लास्ट वाले स्टिच बना लेंगे तो धागा अपनी तरफ करेंगे, एक उल्टा, धागा पीछे करें। ट्विस्ट करा था यहाँ पे हमने तो यहाँ पे भी सेम ट्विस्ट रहेगा। तो दो स्टिच फ्रंट से आगे लाएं और इन्हें पीछे कर दें, वापस ले लें सिलाई में और चारों स्टिच सीधे बना दें। धागा अपनी तरफ कर लें, एक उल्टा और सिलाई वाले स्टिच को सीधा बनाते हुए रो को कंप्लीट कर लें। रॉन्ग साइड बना लीजिए, तो जो जैसा स्टिच है उसे वैसा ही बनाते जाइएगा। रॉन्ग साइड कंप्लीट हो गई है, टर्न कर लीजिए, राइट साइड बनाएंगे। स्लिप करेंगे पहले स्टिच को, धागा अपनी तरफ करके एक उल्टा, धागा पीछे करेंगे, चार सीधे, धागा अपनी तरफ करें, एक उल्टा, धागा पीछे करेंगे, एक सीधा, यार्न ओवर, एक सीधा, स्लिप करेंगे दो स्टिच, वापस सिलाई में लेंगे और दो का एक बनाएंगे लेफ्ट साइड को। अब चार स्टिच सीधे रह जाएंगे, इन्हें सीधा बना लें, एक, दो, तीन और चार। ये हमारा एक साइड बन गया है। इसी को अगेन आपने रिपीट करना है। तो लास्ट वाले स्टिच भी सेम बनाएंगे जैसे फ्रंट वाले बनाए थे।
तो एक उल्टा, चार सीधे और एक उल्टा। सिलाई वाले स्टिच को सीधा बनाएँ और राइट साइड को कंप्लीट कर लें। तो ये हमारी राइट साइड बन गई है। टर्न कर लीजिए, रॉन्ग साइड सेम रहने वाली है, जैसा स्टिच है उसे वैसा ही बनाते जाएँ। टर्न कर लीजिए, राइट साइड बनाएँगे, स्लिप करेंगे पहले स्टिच को, धागा अपनी तरफ करके एक उल्टा, धागा पीछे करेंगे, चार सीधे, धागा अपनी तरफ करें, एक उल्टा, एक सीधा, यार्न ओवर करेंगे, दो सीधे, एक, दो, स्लिप करेंगे दो स्टिच को, वापस सिलाई में लेंगे और दो का एक बना देंगे लेफ्ट साइड को और फिर तीन सीधे, एक, दो और तीन। ये हमारी राइट साइड का जो एक सेट है वो कंप्लीट हो गया है। इसी सेट को आपने दोबारा से रिपीट करना है। लास्ट वाले स्टिच बना लेंगे, धागा अपनी तरफ करें, एक उल्टा, चार सीधे, एक उल्टा और लास्ट में सिलाई वाले स्टिच को सीधा बनाते हुए रो को कंप्लीट कर लें। ये हमारी राइट साइड बन गई है। टर्न कीजिए, रॉन्ग साइड सेम रहेगी, जैसा स्टिच है उसे वैसा ही बनाते जाएँ। रॉन्ग साइड कंप्लीट हो गई है। टर्न कर लीजिए, राइट साइड बनाएँगे, स्लिप करेंगे पहले स्टिच को, धागा अपनी तरफ करके एक उल्टा, धागा पीछे करेंगे। अगेन फिर से जैसे हम यहाँ पे केवल हमने ट्विस्ट बनाया था वही ट्विस्ट हम दोबारा से बनाने वाले हैं। तो फ्रंट से दो स्टिच लें और इन्हें आगे ले आएं और आगे वाले दो स्टिच पीछे कर दें। वापस लेंगे सिलाई में और चारों स्टिच सीधे बना दें।
एक, दो, तीन और चार। धागा अपनी तरफ करेंगे, एक उल्टा और एक सीधा। यार्न ओवर करें, तीन सीधे। स्लिप करेंगे दो स्टिच, वापस सिलाई में लेंगे और दो का एक बना देंगे लेफ्ट साइड को और दो सीधे, एक, दो। ये हमारा एक सेट बन गया है। इसी को अगेन आपने रिपीट करते जाना है। लास्ट वाले स्टिच बना लेंगे, धागा अपनी तरफ करें, एक उल्टा, धागा पीछे करेंगे। ट्विस्ट करा था हमने यहाँ पे, तो अगेन फिर से ट्विस्ट बनेगा। तो फ्रंट से दो स्टिच लें और इन्हें आगे ले आएं और आगे वाले दो स्टिच पीछे कर दें। वापस ले लेंगे सिलाई में और चारों स्टिच सीधे बना दें। एक, दो, तीन और चार। धागा अपनी तरफ करेंगे, एक उल्टा और सिलाई वाले स्टिच को सीधा बनाते हुए कंप्लीट कर लें। तो ये हमारी राइट साइड कंप्लीट हो गई है। रॉन्ग साइड सेम रहने वाली है, जैसा स्टिच है उसे वैसा ही बनाएं। तो रॉन्ग साइड कंप्लीट हो गई है, टर्न कर लीजिए, राइट साइड बनाएंगे। स्लिप करेंगे पहले स्टिच को, धागा अपनी तरफ करके एक उल्टा, धागा पीछे करेंगे, ट्विस्ट करेंगे अगेन फिर से। तो फ्रंट से दो स्टिच लें, इन्हें आगे ले आएं और आगे वाले दो स्टिच पीछे कर दें। वापस ले लें सिलाई में और चारों स्टिच सीधे बना दें। धागा अपनी तरफ करेंगे, एक उल्टा, एक सीधा, यार्न ओवर, चार सीधे, एक, दो, तीन, चार। स्लिप करेंगे दो स्टिच, वापस सिलाई में लेंगे और दो का एक बनाएंगे लेफ्ट साइड को और एक सीधा। धागा अपनी तरफ करेंगे, एक उल्टा और अगेन रिपीट करते हुए इसी तरह बनाते जाएं। लास्ट वाले स्टिच बना लेंगे, फ्रंट से दो स्टिच लेंगे, आगे लाएंगे, आगे वाले दो स्टिच पीछे कर देंगे, वापस ले लें सिलाई में और चारों स्टिच सीधे बना दें। और इसी तरह आगे कंटिन्यू बनाते हुए आप राइट साइड को कंप्लीट कर लें। तो ये हमारी राइट साइड जो है वो कंप्लीट हो गई है। टर्न कर लीजिए, रॉन्ग साइड बनाएंगे। रॉन्ग साइड हमेशा सेम ही बनने वाली है, तो जैसा स्टिच है उसे वैसा ही बनाते जाएं। एक सीधा, चार उल्टे, एक सीधा, आठ उल्टे, एक सीधा, चार उल्टे और इसी तरह आगे कंटिन्यू बनाते जाइएगा जितने भी आपके सेट होंगे। तो ये हमारी रॉन्ग साइड जो है वो कंप्लीट हो गई है। टर्न कर लीजिए। यहाँ पे हमारा डिज़ाइन जो है वो कंप्लीट हो चुका है। ये देखें, ये इतना बन के आया है। तो डिज़ाइन कैसा लगा मैसेज कीजिएगा। पसंद आए तो लाइक करिए, सब्सक्राइब करना ना भूलिए। प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और डिज़ाइन ट्राई ज़रूर करिएगा, बहुत प्यारा लगता है बना हुआ। चाहो तो आप इसे रिपीट में बना सकते हो या फिर सिंगल सेंटर में भी बना सकते हो, सेंटर पैटर्न की तरह। तो ट्राई ज़रूर करिएगा। रो वन से एक बार फिर से देख लें डिज़ाइन किस तरह से बनने वाला है। स्लिप करेंगे पहले स्टिच को, धागा अपनी तरफ करके एक उल्टा धागा पीछे करेंगे। अगेन फिर से यहाँ पे अब हम जो है रिपीट करेंगे चार सीधे, एक, दो, तीन, चार, चार स्टिच सीधे बनाएंगे, धागा अपनी तरफ करके एक उल्टा धागा पीछे करेंगे, पांच सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, दो स्टिच बनाएंगे राइट साइड को एक साथ, यार्न ओवर, एक सीधा धागा अपनी तरफ करेंगे और एक उल्टा। अगेन चार सीधे, एक, दो, तीन, चार, धागा अपनी तरफ करेंगे, एक उल्टा और एक सीधा, और इसी तरह आगे रिपीट करते जाइएगा। आप जब भी ये ट्विस्ट बनाओगे, ये जो हमारा डबल ट्विस्ट है, उसके बाद आपने यहाँ पे चार सिलाइयाँ जो हैं, एक बार राइट साइड से, एक बार रॉन्ग साइड से, फिर एक राइट साइड से, फिर एक रॉन्ग साइड से, इस तरह से चार सिलाइयाँ डालनी है। उसके बाद फिर से अगेन डबल ट्विस्ट करना है, एक और दो, दो बार ट्विस्ट करना है लगातार। और ये जो हमारे सेंटर का पैटर्न है ये सेम बनता जाएगा। पहले हम एक बार इस तरफ से हम डिक्रीज करेंगे और फिर उसके बाद लेफ्ट साइड को डिक्रीज करेंगे और इसी तरह से आगे बनाते जाएंगे। तो ट्राई ज़रूर करिएगा, बहुत प्यारा लगता है बना हुआ। और प्लीज़ भूलिएगा नहीं, सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा मेरे चैनल को। Thank you.